हाई स्टुडेंट स्वागत है हमारे युट्यूब चैनल महत्था क्लासेश में आज इस वीडियो में क्लास एट का जो आपका चैप्टर इलेवन पोसेंड प्रेसर है जो आपका सी बीसी गोर्ड में भी है जा अगर एस्टेट गोर्ड में भी है आपको दूसरे बॉक्स याज इसमें आपको चैप्टर नंबर अलग निल सकता है इस वीडियो में आपको यह चैप्टर हम काफी अच्छा से सम्झाने का कोशिस करेंगे और आप समझना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको आज़ेक्टे रहेगा इस चैप्टर को हम कुछ में बात के छोटा-छोटा वीडियो में ला रहे हैं और कोशिस हम आपको काफी अच्छे तरह सम्झाने का करेंगे तो आई चलते हैं बात करते हैं चैप्टर का आपका फोर्स एंड प्रेसर का तो सबसे पहले आप देखिए इसका इंट्रोड़क्शन में आपको बता रहे कि आप देखते हैं कि मोशन पड़ा है जापी ओंड का टीक्मेशन आफ जगा पढ पढ तुके हैं तो मोशन क्या है यह तर्म में आप पढ तुके हैं कि वेन बाद रॉडी चेंजिट प्लेस िति स्चैंपिय्टको और in अरुजन तो जुरूबर दीसको अर गूज मोचन का कारण किया है, तो सबसे पदल आप देखते हैं कि मोचन क्या आओका, कि external force is needed to make a stressuellar body move, कोई भी body है, जब तक आप उसमें कोई external force नहीं लगाते हैं, जिसे देखें कि ये कोई abdi आप का दूआ है, ये wrist में और आप इस पर external force लगा रही है, तो वो क्या होता है, बोडी आफका मूफ करना शुरू करता है और जदि कोई बोडी आफका क्या है external forces need to stop a moving body या बोडी में कोई external force लगा रहे हैं तो वो क्या है moving body आफका rest में आ जाएगा तो that is the cause of motion is force motion का cause आफका क्या है कोई बीचीज में motion में लाना उसको stop करना उसका cause आफका जो region है वो क्या एक force है तो देखते हैं force का definition से बढ़े दू वार्ट से push and pull उसके बाद हम लुक बढ़े discuss करते हैं तो पहला बाद आपका जिसनिया force and pull तो सबसे बढ़े दिखे pull पार्टीज पूल यह क्या आत्राय पर कि force apply to bring an object closure to oneself that means आपको कोई object को अपनी ओर लाना है तो उसको क्या करते हैं pull करते हैं यानि उस object को हम लोग अपनी ओर खीचते हैं इसको आपको क्या बरा जाता है इससा situation को उसको क्या बर चाहता है it is called pull जिसको अबजेक्ट को अपनी ओर लाना है तो उसको ब्लोक क्या करते हैं आपको फ्लोग अपनी ओर खीचते हैं तो आपको पूल हो गया दूसरा बट आपकार दिलिना तो फॉर्स एपलाई तू मैक और अबजेट मूव अविक फ्रॉं वन से लिए हम लोग क्या करते हैं कि झाल दीफ ed43 में मार्केट मेंरों ने करता है उसको करना रहता है। अब जो वपेन कर रहे हैं तो चुछ करते हैं धक्का देते हैं तिये दू वर्ड आपका फूश है फूल वर तीस टैप आपको बहुत सरा एज़ेंब्ल मिल जाएंगें तो देखें फूल में क्या करना है आपको बिरीं क्लोज फूश में अवे फ्रॉं यू मनद पूल में क् आपको में डि कि दिखलाते हैं अम लोग और पूस में अवजट को दूर करते हैं अब दають देखें हम लोग ईलिपनेशन अब को फूर्स का क्याओक Сп में अ भी जिए हैं क्या है छे प्राइब आजाता है या कोई बडी मोशल में है तो रेस्ट में आ जाता है यह मतलग हुआ यह इस वर्ड का इसका इसका सेट में चैंजी लाना तो यह हुगा आपका फोर्स का डिफनेशन जोगी इसका पूर्स लगाते हैं तो सींपल पूर्स पूल कर रहे हैं तो वजिए तो आपका क्या है आपकर यॉशिखे है और इन्टीक्छe है देख़ एंृं यॉफादर इस पर आपकर लगा रहे महिट और आपकर क्या है इस पर आप फोर्स लगा रहे हैं, तो एक आपका बोडी हो गया, कि फोर्स लगा रहे हैं, and second this object, suppose that ये समर्णूप उठा रहे हैं, ये marker को उठा रहे उपर की ओड, तो marker एक object हो गया, और एक object आपका hand हो गया, when you are pushing any things, या you are open the door, then the door is one object, and your hand is one of them, यारी क्या होगा कि, फोर्स जब भी आप लगा रहे हैं, तो महां दो object का होना, दो body का होना, जरूरी है, एक body से फोर्स आपका लग नहीं सकता, अब आई देखते हैं, कि फोर्स है ये, magnitude, as well as direction, magnitude means उसका amount of quantity, जिसको हम लोग बोलते हैं, तो फोर्स के पास क्या है, magnitude भी है, as well as direction, इसका direction भी होता है, तो इसके पास दोनों quantity रहता है, magnitude and directions, इसलिए इसको बोला जाता है, आगे जाईएगा तो पढ़िएगा, a scalar and vector quantity तो इसके इसको रखा जाता है आपका vector, अब आज इसका आम लोग बात करते हैं, इसका unit होता है, वह आपका newton resistance को measurement करते हैं, जैसे आप कोई बे चीज हो गया, distance को measurement करते हैं, दो place का, distance को जैसे आप लोग मेजर करते हैं, meter में, या आप जैसे mass को measure करते हैं, किलोग्राम, केजी में, तो इसे में फोर्स को measure करते हैं, आपको Newton में, Newton एक आपका great scientist थे, जिनका surname से उनको honor करने, उसको सम्भानित करने के लिए, ये force technique को Newton रखा गया, जिसको हम लोग short में जब लिखते हैं, तो capital M से लिखा लाता है, जैसे कोई force आप लोग लगा, रहम लोग लगा रहे हैं, जैसे कही object में 10 Newton लिखें, तो ये आपका numerical value हो गया, ये उसका unit हो गया, तो इसका unit अपका unit जो है, क्या होता है, Newton, अब यहाँ आपको कोई push देगा what is the 1 Newton of force, तो simple decision, 1 Newton of force आप define किजेगा, तो कहा किजेगा कि 1 kg object 1 meter per second square का acceleration से move करता है, या या आपका जो कोई body है, जैसे ये 1 kg का आपका body है, और इस पर आप force जो लगा रहे हैं, और इसमें जो आपका acceleration होगा, का speed में increasing होगा, वो 1 meter per second square का होगा, तब वो आपका जो होगा, 1 Newton के equal होता है,